Welcome back guys. अक्सर जब Unwanted 72 को कोई लड़की या महिला लेती है तब उनको blood आता है और अक्सर वो इस blood को अपना पीरियड मान लेती हैं और एकदम रिलैक्स हो जाती हैं कि भाई अब तो उनको प्रेगनेंसी का कोई खतरा नहीं होने वाला है। लेकिन ये उनके पीरियड्स नहीं होते हैं, बल्कि 72 लेने के बाद एक खास तरह की bleeding हमें देखने को मिलती है। अब उनमें से एक bleeding है withdrawal bleeding, जो कि Unwanted 72 लेने का एक साइड इफेक्ट होती है। लेकिन राहत की बात यह है कि अगर किसी लड़की या महिला को 72 लेने के बाद withdrawal bleeding हो जाती है तो उनको प्रेगनेंसी का 1% भी रिस्क नहीं होता है। मतलब कि Unwanted 72 ने अपना सक्सेसफुली काम कर दिया है और अब आपको प्रेगनेंसी का कोई भी खतरा नहीं होने वाला है। लेकिन कुछ केसेस में हम लोग ये भी देखते हैं कि जब Unwanted 72 फेल हो जाती है तब भी हमें खास तरह की bleeding देखने को मिलती है जिसे हम लोग इम्प्लांटेशन bleeding बोलते हैं, जिसका मतलब ये है कि अब आपको प्रेगनेंसी रुक गई है। और जब लोगों को इन चार बातों का पता नहीं होता है तब लोग इस इम्प्लांटेशन bleeding को withdrawal bleeding या पीरियड्स की bleeding समझ लेते हैं और फिर उनको आगे जाकर पता लगता है 1-2 मंथ के बाद कि भाई उनको तो प्रेगनेंसी है। तो आप लोग ये गलती ना करें, इसलिए आपको इन चार बातों का अच्छे से पता होना चाहिए ताकि आपको इम्प्लांटेशन bleeding और withdrawal bleeding के बीच के अंतर को समझने में कोई परेशानी ना हो। तो ये बातें कौन कौन सी हैं, आइए इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो भाई सबसे पहले हम लोग ये जानते हैं कि withdrawal bleeding और इम्प्लांटेशन bleeding क्या चीज़ होती है। तो देखिए, जो withdrawal bleeding है ये Unwanted 72 लेने का एक साइड इफेक्ट है। मतलब जब Unwanted 72 को आप लोग लेते हैं तब बच्चेदानी की जो अंदर वाली सतह है, इस टैबलेट की साइड इफेक्ट की वजह से ये सतह टूटकर शरीर से बाहर निकल जाती है। इसको पीरियड के टाइम निकलना चाहिए, लेकिन ये पीरियड की डेट होने से पहले ही ये शरीर से टूटकर बाहर निकल जाती है। अगर आपको 1-2 दिन पहले पीरियड की bleeding बंद हुई थी तब भी आपको ये सतह टाइम से पहले टूटकर शरीर से बाहर निकल जाएगी। जबकि जो इम्प्लांटेशन bleeding है वो तब होती है जब आपको गर्भ धारण होता है, जब बच्चा बच्चेदानी की सतह से जाकर चिपकता है तब आपको इम्प्लांटेशन bleeding देखने को मिलती है। अब यहाँ पर अक्सर लोग क्या गलती करते हैं, इन दोनों bleeding में डिफरेंस पता करने के लिए वो इंटरनेट पर इम्प्लांटेशन bleeding के साइनो सिम्टम्स को सर्च करते हैं, जो कि इम्प्लांटेशन bleeding को पता करने का एक गलत तरीका है। क्यों? क्योंकि अगर आप लोग इम्प्लांटेशन bleeding के साइनो सिम्टम्स को सर्च करेंगे तो आप पाएंगे कि ये जो साइनो सिम्टम्स हैं ये Unwanted 72 लेने के साइड इफेक्ट से एकदम मैच करती हैं। तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपको इन 4 पॉइंट्स को अच्छे से समझना है ताकि इम्प्लांटेशन bleeding और विड्रॉल bleeding के बीच की डिफरेंस को आप अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकें। तो पहला जो पॉइंट है वो है इसकी टाइमिंग। अब ये जो विड्रॉल bleeding है ये Unwanted 72 लेने के 1 से 10 दिन के अंदर आपको कभी भी हो सकती है, जबकि जो इम्प्लांटेशन bleeding है ये Unwanted 72 लेने के 5 दिन के बाद आपको यूजली देखने को मिलती है। दूसरा पॉइंट है इसकी ड्यूरेशन, मतलब कि जो विड्रॉल bleeding है ये आपको 3 दिन से लेके 7 दिन तक होती है। हो सकता है कि आपको 7 दिन से ज़्यादा bleeding रहे, जबकि जो इम्प्लांटेशन bleeding है ये कुछ घंटे तक होती है या 1-2 दिन में होकर स्टॉप हो जाती है। तीसरा पॉइंट है इसका फ्लो, मतलब कि जो विड्रॉल bleeding है इसमें जो bleeding का बहाव है वो पीरियड जितना हो सकता है। हो सकता है कि आपको उससे ज़्यादा फ्लो हो या फिर उससे कम हो, लेकिन उसमें आपको जमा हुआ खून पास आउट हो रहा हो या खून के थक्के पास आउट हो रहे हो। लेकिन जो विड्रॉल bleeding है उसमें आपको पैड यूज़ करना पड़ता है, जबकि जो इम्प्लांटेशन bleeding है इसमें आपको नाममात्र bleeding होती है, स्पॉटिंग हो सकती है, खून के धब्बे आपको देखने को मिल सकते हैं। और सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि इसमें आपको पैड यूज़ करने की नीड नहीं होती है। जो फोर्थ है इसका कलर, मतलब कि जब विड्रॉल bleeding होती है तब इसका जो रंग है वो पीरियड में होने वाली bleeding से एकदम मैच करता है। आपको इसमें जमा हुआ खून पास आउट हो सकता है जिसका जो रंग है वो भूरे रंग का हो सकता है, काले रंग की आपको bleeding देखने को मिल सकती है। जबकि जो इम्प्लांटेशन bleeding है उसमें गुलाबी कलर की bleeding या भूरे रंग की bleeding आपको देखने को मिलती है, नाममात्र टाइप सी। तो ये थी वो 4 खास पॉइंट जिनको आपको ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर एक बोनस पॉइंट मैं आपको और बता देता हूँ। सपोज करो कि अगर आपको ये bleeding implantation bleeding हुई थी तब आपको आगे पीरियड्स नहीं आएंगे बिल्कुल भी, लेकिन अगर आपको ये bleeding withdrawal bleeding थी तब आपको जो पीरियड है वो लगभग 4 सप्ताह से लेके 6 सप्ताह के बीच में डेफिनेटली आ जाएंगे। लेकिन स्टिल कुछ लोगों के डाउट्स क्लियर ही नहीं होते हैं और लोग 100% कंफर्मेशन चाहते हैं अपनी प्रेगनेंसी का। अगर आप लोग उन लोगों में से हैं तब आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है, जिससे आप प्रेगनेंसी का 100% कंफर्मेशन कर सकते हैं। और अगर आप लोग Unwanted 72 को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, उसके साइड इफ़ेक्ट्स अगर आपको परेशान करते हैं, तब आप लोग ओव्यूलेशन डे को पता करके अनवांटेड प्रेगनेंसी से बच सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग इस वीडियो को देख लेना। तो आज की वीडियो बस यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thanks for watching this video.